हलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल में और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा रंजी ट्रोफी से रिलेड़ेट कुछ ऐसे फैक्ट्स जो शायद आपको नहीं पता होंगे रंजी ट्रोफी इंडिया का सबसे oldest और सबसे popular domestic cricket tournament है और पिछले कुछ सालों में रंजी ट्रोफी ने इंडिया में बहुत popularity गेन करी है और आज के टाइम में इंडिया में रंजी ट्रोफी का status इंगलेंड के country cricket जैसा है जो की वहाँ बहुत popular है और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा रंजी ट्रोफी से related 12 ऐसे facts जो शायद आप नहीं जानते होंगे तो अगर आप भी यह जानना चाहते हैं तो प्लीज इस वीडियो को पूरा end तक देखेगा और क्या आप रंजी ट्रोफी देखते हैं अगर हां तो आपकी फेवेट टीन और प्लेयर कौन है मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएगा तो चलिए अब मुझे उडियो को स्टार्ट करते हैं फैक्ट नंबर वन रंजी ट्रोफी का पहला मैच चार नवंबर 1934 को चेनने के M.A. चिडंबरम स्टेडियम में मदरास और मैसूर की टीम के बीच में खेला गया था फैक्ट नंबर टू वसीम जाफर रंजी ट्रोफी के सबसे सक्सेस्फुल बैट्समन है 1996 से लेकर अभी तक वो इस टॉर्नमेंट में 11,000 से भी जादा रंज बना चुके हैं फैक्ट नंबर थ्री रंजी ट्रोफी के 84 साल के तिहास में मुंबई की टीम सबसे जादा सक्सेस्फुल रही है मुंबई ने टोटल 41 बार रंजी ट्रोफी जीती है फैक्ट नंबर 4 रंजी ट्रोफी में रीजनल क्रिकेट असोसीशन के अलावा रेलवेस और आर्मी की भी टीम्स खेलती हैं जिसमें रेलवेस ने दो बार रंजी ट्रोफी जीती भी है फैक्ट नंबर 5 अगर रंजी ट्रोफी का फाइनल मैच ड्रॉ हो जाता है तो दोनों टीम्स की फर्स्ट इनिंग्स की पफोर्मेंस के बेस पे विनर्स को डिसाइट किया जाएगा फैक्ट नंबर 6 हैधराबाद के पास रंजी ट्रोफी का सबसे वीर्ड रिकॉर्ड है हाइदराबाद की टीम के पास दोनों हाइस्ट और लोएस्ट टीम स्कोर का रिकॉर्ड है हाइस्ट उन्होंने 1993 सीजन में आंदरप्रदेश के अगेंस बनाये था 944 रन्स एंड लोएस्ट उन्होंने 2010 सीजन में बनाया था राजिस्थान के अगेंज जिसमें पूरी टीम 21 रन पे ही ओल आउट हो गई थी रनजी ट्रोफी के पहले सीजन में विनर्स को जो ट्रोफी मिली थी वो पटियाला के महराजा भूपेंद्र सिंग ने डोनेट करी थी राजिस्थान 1960 से लेकर 1974 तक आठ बार रनजी ट्रोफी फाइनल में पहुँची और वो आठो बार हार गई फैक्ट नमबर 9, 1934 में जब रनजी ट्रोफी स्टार्ट हुई थी तब इसका नाम Cricket Champions of India था पर बाद में इसका नाम चेंज करके महराजा रनजीत सिंजी के नाम पर रनजी ट्रोफी रग दिया गया फैक्ट नमबर 10, रनजी ट्रोफी की हिस्ट्री में एक एरा ऐसा था जिसमें मुंबई की टीम को हराना almost impossible था 1958 से लेकर 1973 तक मुंबई ने 15 बार लगतार रनजी ट्रोफी जीती है फैक्ट नमबर 11, रनजी ट्रोफी की पहली बॉल मदरास के बॉलर एमजे गोपालन ने फेक की थी और रनजी ट्रोफी की पहली सेंचुरी हाइदराबाद के बैट्समन एसम हादी ने बनाई थी मुंबई की अगेंस फैक्ट नमबर 12, रनजी ट्रोफी का नाम सर रनजीत सिंजी विभाजी जडेजा के नाम पे पड़ा है पर वो कभी इंडिया के लिए क्रिकेट नहीं खेले क्योंकि उस टाइम पे इंडिया की कोई सेपरेट क्रिकेट टीम नहीं थी और इंडियन सब कॉंटिनेंट कुछ फैक्ट के ऊपर आपको इस विडियो कैसी लगी मुझे अपने लाइक्स और कॉमेंट के जरीए जरूर बताइएगा एंड इन में से आपका सबसे फेवरेट फैक्ट कौन सा है मुझे कॉमेंट से जरूर बताइएगा एंड अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्स कर लिजे मैं ऐसे क्रिकेट से रिलेट वीडियो हर अफ़ते डालता हूं इस वीडियो में इतना ही थैंक्यू फो वाचिंग दिस वीडियो